आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि आहुत का विलोम शब्द क्या होता है और इसका आर्थ क्या होता है और साथ में कुछ उधार्ण वाक्यों से भी से और अच्छे से समझेंगे तो सबसे पहले आहुत का आर्थ समझते हैं आहुत का आर्थ होता है बुलाया हुआ निमंतरित या जिसे निमंतरित या आमंतरित किया गया हो यानिके जिसको इन्वाइट किया गया हो तो जो इन्वाइटिड होता है उसे आहुत कहा जाता है तो आहुत का विलोम शब्द यानिके विपरित आर्थक शब्द होगा अनाह और अनाहुत का मतलब होता है जिसे बुलाया या मंतरित नहीं किया गया हो या अन्वांचित यानि कि जो इन्वाइटिड नहों तो आईए अब हम आहुत और अनाहुत को कुछ उधारन वाकियों से समझें जैसे कि आप यह कह सकते हैं कि आहुत अतीथी का आदर के साथ स्वा पैदा की अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतुबकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के ल अिर वीडियो को मतलब से लाएंगे लिफश एंग। जाय।